फिल्म सिंबा की सफलता का जश्न मना रही सारा अली खान इन दिनों नए प्रोजेक्ट के सेलेक्शन में व्यस्त है लेकिन उनके सुषान सी राजपुत संग अफैर की चर्चा भी जोरों पर है सारा अली खान ने हाल ही में एक इंटर्व्य में बताया कि वो एक बार रिलेशन में रह चुकी हैं उनके बॉइफरेंट का नाम वीर पहार्या है सारा अली खान बीते दिनों कार्तिक आर्यन के लिए भी अपने क्रश का इजहार सरयाम कई बार कर चुकी हैं सारा अली खान ने बताया कि वीर संग डेट के दौरान उनका दिल नहीं टूटा बस ये रिष्टा नहीं चल सका वीर पहार्या मंत्री शुशेल कुमार सिंदे के पोते हैं वीर के भाई के साथ जानवी कपूर के रिलेशन की खबरे बीते दिनों चर्चा में थी वैसे सारा अली खान ने ग्लोबल इंडियन इंटरनेशनल स्कूल के एक लिडर्शिप लेक्चर सिरीज में अपनी पढ़ाई की दिनों की चर्चा करते हुए केरियर के बारे में भी बताया सारा ने कहा जब मैंने दस्वी कख्षा की पढ़ाई पूरी की तो मैं चिकिस्ता की पढ़ाई करना चाहती थी लेकिन मेरे हाथ कांपते थे तो मुझे महसूस हुआ कि मैं सरजरी नहीं कर सकती इसलिए मैंने कानून की पढ़ाई करने का नेड़ने लिया और इध्यास और राजनीती विज्ञान का अध्येन किया लेकिन अंतिम वर्ष में मैंने अपना अभिने पाठ्यक्रम किया सारा ने बताया कि वह हमेशा से पढ़ाकू रही हैं आज भी वो पढ़ना पसंद करती हैं और लगभग हर विशे का अध्येन कर चुकी हैं वह कॉलंबिया जैसे विश्व विद्धाले और नीयोक जैसे एक शहर में इसका आनन्द भी ले चुकी हैं लेकिन रंग मज़ पर काम करने के दौरान उन्होंने जो हडबड़ी महसूस की ऐसा उन्हें कभी नहीं हुआ उन्होंने कहा अभीने हमेशा से एक सपना रहा है फिर भी इससे दूर ही पहरी बात कि मैं मोटी थी और दूसरी बात कि मैं बहुत पढ़ागू थी और इसका मतलब था कि मुझे अभीने नहीं करना चाहिए इस दे में पढ़ाई करते रहती थी और एक समय था जब मेरी मा मेरी किताबों को छीन लेती थी और कहती थी कि इतना पढ़ना ठीक नहीं है